Hello friends, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोगों ने Ali Abdaal की वीडियो देखी होगी, तो उनका जो रेक्टेंगल, एक आपको राउंडेड रेक्टेंगल देखने को मिलता है, जहां पे उनकी वीडियो उसके अंदर प्ले होती है और एक ग्लो करती हुई लाइन जो है कंटिन्यूस चलती रहती है, तो वो आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि वैसा एनिमेशन आप क्रिएट करना चाहते हैं आपकी वीडियोज़ के लिए, तो आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए डायरेक्टली चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आप लोगों को वीडियो प्ले करके दिखा देता हूं कि कौन से एनिमेशन की मैं बात कर रहा हूं और आप कैसे बना सकते हैं इसको। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो सर पूरा राउंडेड रेक्टेंगल में आपको जो यहाँ पे लाइन जो दिख रही है एनिमेट होते हुए, तो ऐसा आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं हम अपने आफ्टर इफेक्ट की तरफ। तो आफ्टर इफेक्ट यहाँ पे आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पे हम न्यू कंपोजिशन क्रिएट कर ले रहे हैं 1920 बाय 1080 पे। यहाँ पे मैं 10 सेकेंड का जो है कंपोजिशन क्रिएट कर ले रहा हूँ। 30 फ्रेम रेट मैंने यहाँ पे चूज़ किया हुआ है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे एक रेक्टेंगल क्रिएट कर लेंगे। तो ये देखें, मैंने यहाँ पे एक रेक्टेंगल क्रिएट कर लिया है। अब साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करते हैं कि आप किस साइज़ का यहाँ पे आप बनाना चाहते हैं। या तो आप सर्कल बना सकते हैं या तो आप रेक्टेंगल बना सकते हैं। तो जो भी आपकी चॉइस है वो आप आपके चॉइस के अकॉर्डिंग यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हैं। तो सिंपल आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो भी आप इमेज वगैरह या फिर कोई वीडियो वगैरह दिखाना चाहते हैं इस बॉक्स के अंदर, तो उसको आप इंपोर्ट कर लीजिए। तो सिंपली हम यहाँ पे एक ये इमेज को इंपोर्ट कर लेते हैं। तो ये देखें, मैंने यहाँ पे एक इस इमेज को जो है इंपोर्ट कर लिया है। Then इसके बाद में सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इस रेक्टेंगल को यहाँ पे राउंडेड कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए, हमने इसको राउंडेड कर दिया है, जितना भी साइज़ आप राउंडेड देना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको 90 कर दिया है। Then इसके बाद में हमें क्या करना है कि यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें आपको एक डुप्लीकेट क्रिएट कर देना है और डुप्लीकेट करने के बाद में आपको यहाँ पे इसका फिल ऑफ कर देना है। तो यहाँ पे हम इसका फिल ऑफ कर देंगे। Then इसके बाद में हमें क्या करना है कि जो इमेज हमने इंपोर्ट की हुई है तो इसको हम यहाँ पे रखेंगे। Then जो भी पार्ट आप दिखाना चाहते हैं, लाइक जैसे कि ये वाला पार्ट आप दिखाना चाहते हैं, तो इसको मैं थोड़ा सा स्केल साइज़ छोटा कर लेता हूँ। Then इसके बाद में मैं इसको यहाँ पे सेट कर दूँगा। तो समथिंग ये पार्ट हम दिखाना चाहते हैं, तो इसके लिए हमने क्या कर दिया, इसको ट्रैक मैट कर दिया नीचे वाली इस लेयर से। तो अब पूरा ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब सिंपल हमको क्या करना है कि इसको एक डुप्लीकेट कर देंगे हम। तो डुप्लीकेट करने के लिए हमने सिंपल इसको डुप्लीकेट कर दिया। अब इन दोनों का जो कलर है, जो भी आप दिखाना चाहते हैं कलर, तो वो कलर आप चूज़ कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पे एक ब्लू कलर ले ले रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पे एक ब्लू कलर ले लिया है। और ऊपर वाली जो लेयर है तो इसमें हम ट्रिम पाथ कर देंगे। अब यहाँ पे आपको जो स्ट्रोक की साइज़ है, तो जैसे ये आप स्ट्रोक देख रहे हैं तो इसकी जो साइज़ है आपको आपके हिसाब से ले लेनी है। तो यहाँ पे मैंने 10 पिक्सल लिया हुआ है। अब आप इसको पतला भी कर सकते हैं और मोटा चाहिए तो आप इससे ज़्यादा मोटा भी कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैंने 10 पिक्सल यहाँ पे ले लिया है। Then इसके बाद में हमें क्या करना है कि ऊपर वाली लेयर पे हमको यहाँ पे एक इफेक्ट अप्लाई करना है, ट्रिम पाथ। तो ट्रिम पाथ जैसे ही हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपको आ जाना है, एंड की लगा देनी है आपको आगे आकर के। तो यहाँ पे मैंने की लगा दी है, इसको हम कम कर देंगे। तो समथिंग मैं कर देता हूँ इसको 50। तो यहाँ पे 50 करने के बाद में पहले तो इसमें हमको एक इफेक्ट और अप्लाई करना है, इसका नाम है डीप ग्लो। अब डीप ग्लो ऑलरेडी मैंने प्रोवाइड किया हुआ है, तो यदि आप लोगों को नहीं पता है तो टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो वहाँ पे जाकर के आप जो है डीप ग्लो डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे मैंने प्रोवाइड किया हुआ है। अब सिंपल देखिए 50 बहुत ज़्यादा लग रहा है साइज़, तो हम इसको कम कर लेंगे थोड़ा। तो समथिंग हम इसको कर देते हैं 30, तो हमने यहाँ पे 30 कर दिया। अब इसमें हमको क्या करना है कि फर्स्ट फ्रेम पे आकर के इसको हम 0 कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे इस टाइप से एनिमेशन यहाँ पे क्रिएट हो गया है। अब इसके बाद में जैसे ही यहाँ पे एनिमेट होगा तो अब यहाँ पे हमको जाना है नीचे ऑफसेट जो आपको दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। Then last frame पे आ जाना है, आपको जितनी भी देर का आपको जो है एनिमेशन क्रिएट करना है तो उस हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे मुझे यहाँ पे 10 सेकेंड का बनाना है तो 10 सेकेंड के हिसाब से मैंने यहाँ पे 3 यहाँ पे टाइप कर दिया है। अब देखिए आपका जो एनिमेशन है किस टाइप से आपको दिखाई दे रहा है। तो ये कंटिन्यू एनिमेशन आपको यहाँ पे इस तरीके से पूरा दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपको जो ये एनिमेशन जितनी देर का भी चाहिए, सपोज आपको 20 सेकेंड, 30 सेकेंड, 50 सेकेंड या फिर 1 मिनट, 2 मिनट, 10 मिनट, जितने भी देर का चाहिए तो उस हिसाब से आपको जो यहाँ पे की लगा देनी है लास्ट में, और ये नंबर्स जो है और बढ़ाने पड़ेंगे आपको। तो मैंने अभी के अकॉर्डिंग जो यहाँ पे नंबर जो है यहाँ पे 3 रखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, मतलब 3 सर्कल यहाँ पे राउंड कर रहे हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे ये चीज़ अभी फाइनल नहीं हुई है, अभी इसको और अच्छा दिखाने के लिए हम क्या करेंगे कि सिंपल रेक्टेंगल पे आएंगे, स्ट्रोक के अंदर आ जाएंगे और पहले तो बट कैप को हम राउंड कैप कर देंगे यहाँ पे, then यहाँ पे आएंगे टेपर में, तो ये स्टार्ट लेंथ जो है तो यहाँ पे इसको कर देंगे हम समथिंग 50, ठीक है। तो अब देखें यहाँ पे काफ़ी अच्छा यहाँ पे ब्लेंड हो चुका है। लास्ट का जो यहाँ पे आपको लाइन देखने मिल रही है तो पूरी ब्लेंड हो चुकी है पूरी तरीके से। तो अब आप यहाँ पे देखेंगे तो ये देखने में बहुत ही अच्छा एनिमेशन आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। तो इस तरीके से आपका जो एनिमेशन है आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो यदि स्टार्टिंग पे आप देखेंगे तो थोड़ी सी स्पीड फास्ट है, then फिर थोड़ा सा नॉर्मल स्पीड में चल रहा है। तो अभी फ़िलहाल अब आप देखेंगे तो रेंडर पूरा हो चुका है, तो अब यहाँ पे सही पूरी स्पीड चल रही है। तो इस तरीके से आप बहुत ही अच्छा एनिमेशन जो है आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अब जो भी वीडियो वगैरह आपको लगाने हैं आप इसके अंदर आपके वीडियोस वगैरह लगा सकते हैं। तो I hope friends आपको आज का जो वीडियो हमारा पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप और किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक में वीडियोस देखना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए, मैं जल्द से जल्द उस टॉपिक में वीडियो लेकर के आऊँगा। तो फ्रेंड्स मैं मिलूंगा एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and be creative.